हेलो वन, कैसे हैं आप सभी? उत्तर प्रदेश राज्य विशेष से संबंधित सभी अभ्यर्थियों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। ऐसे सभी अभ्यर्थी जो उत्तर प्रदेश से संबंधित एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, चाहे वो यूपी पीसीएस का एग्ज़ाम हो, चाहे समीक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम हो, यूपी ट्रिपल एससी पीटी का एग्ज़ाम हो या अदर कोई भी एग्ज़ाम, उत्तर प्रदेश राज्य विशेष से संबंधित जानकारी हो का होना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है या आपकी परीक्षा में सफलता के लिए एक महत्वपूर्ण सहायक हो सकता है। इस दृष्टिकोण से उत्तर प्रदेश विषय वस्तु को यदि हम उसका गहन अध्ययन कर लें, उसकी सभी जानकारी को सही तरीके से अपने एग्जाम के लिए उपयोगी बना पाएँ, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा हो सकता है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप इसका सही तरीके से और एक सिस्टमेटिक ढंग से अध्ययन करें। तो इसी को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश के सभी अभ्यर्थियों के लिए एक संपूर्ण कोर्स यहाँ पर लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश का, जिसमें हम उत्तर प्रदेश की सभी विषय वस्तुओं का एक डिटेल से अध्ययन प्रारंभ करेंगे और इसको एक सिस्टमेटिक ढंग से लेकर चलेंगे। इसे इस तरीके से पढ़ाया जाएगा कि यह यूपी पीसीएस के लिए भी कारगर हो और साथ ही साथ RO/ARO और यूपी ट्रिपल एस सी या फिर यूपी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम के लिए उपयोगी हो। यहाँ पर हम दोनों ही तरीके की चीज़ों को कवर करेंगे, अर्थात एक फैक्चुअल नॉलेज जो भी एग्जाम में पूछी जाती है और यदि यहाँ पर थोड़ा सा हम कहें कि डिस्क्रिप्टिव वे में भी चीज़ों को समझना जरूरी है, अर्थात कॉन्सेप्ट जो होंगे वो भी हम समझेंगे। इतिहास, भूगोल अर्थात जो विषय वस्तु है, जैसे कि आप आ, पढ़ते हैं सामान्य अध्ययन को लेकर, तो भारत का इतिहास पढ़ते हैं, भूगोल पढ़ते हैं, विश्व का और भारत का पढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंध पढ़ते हैं, पर्यावरण पढ़ते हैं, राज व्यवस्था, शासन व्यवस्था पढ़ते हैं। ठीक उसी तरीके से जब आप उत्तर प्रदेश का अध्ययन करने जाते हैं तो हमें इन्हीं सारे विषयों का सिर्फ उत्तर प्रदेश राज्य विशेष के समय के, के दृष्टिकोण से उनका अध्ययन करना होता है। तो आइए बात कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं, कोर्स क्या है, किस तरीके से डिज़ाइन किया गया है, कहाँ पर ये उपलब्ध है, कैसे आप इसे ज्वाइन करेंगे, क्या इसका फ़ी रहेगा, स्ट्रक्चर क्या है और ये सारी चीज़ें कब से स्टार्ट हो रही हैं। तो चलिए एक एक करके इन सारी जानकारी को आप तक मैं पहुंचाने की कोशिश करता हूं। ध्यान से इसे अच्छे से पहले सुन लीजिए, समझ लीजिए और उसके बाद यहाँ पर आज ही से आप इसे ज्वाइन भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो जानकारी है ये उत्तर प्रदेश राज्य विशेष को लेकर है, जो जानकारी है यूपी स्पेशल की नॉलेज को लेकर है, उसके सामान्य और जीएस, जीके और जीएस दोनों का एक समावेश करके इसे पढ़ाया जाने वाला है। उत्तर प्रदेश ये राज्य विशेष को लेकर ये पूरा कोर्स डिजाइन किया जा रहा है। जो किन एग्जाम को ये टारगेट करके कोर्स बनाया गया है, तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं यूपी पीसीएस है, RO/ARO है, यूपी ट्रिपल एस सी पीटी का एग्जाम है, यूपी के अदर एग्जाम, अर्थात यूपी यूपी की जानकारी यूपी से रिलेटेड एग्जाम में ही पूछी जाएगी। इसलिए ये पूरी तरीके से फोकस्ड है कि यूपी के किसी भी एग्जाम में किसी भी तरीके का क्वेश्चन पूछा जाए, आप यहाँ पर इस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद आसानी से यहाँ पर उसका आंसर दे पाएँ, अर्थात कि आपके पास हर तरीके की जानकारी यहाँ पर समाहित होगी इस कोर्स में। तो यहाँ पर सभी प्रकार की चीज़ों को अच्छे से सारगर्भित तरीके से यहाँ पर इस कोर्स में हम लेकर आएंगे, जहाँ पर सभी जानकारी यहाँ पर मुहैया की जाएगी। कोर्स देखिए यहाँ पे एक लाइव ऑफलाइन बैच ओपन किया जाएगा। इसको आप ज्वाइन कैसे, देखिए लाइव ऑफलाइन का जो मतलब है कि आप अपने घर बैठे ठीक है, घर बैठे हुए एक निश्चित समय पर जब ये इसकी क्लासेस स्टार्ट होंगी तो उसकी लिंक आपको घर बैठे मिल जाएगी, आप वहाँ पर घर बैठे बैठे ही तैयारी कर सकते हैं। तो एक तरीके से ऑफलाइन का जो कहते हैं कि आपको टीचर के सामने होने का एक अनुभव देना, घर पर ही आपको यहाँ पर एकेडमी आकर ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पर ही क्लासेस जिस भी समय स्टार्ट होंगी उसकी एक लिंक आपको मिल जाएगी, उस लिंक के थ्रू आप डायरेक्ट वहाँ पर जुड़ सकते हैं मेरे साथ और यहाँ पर इस कोर्स का पूरा अध्ययन कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये लाइव ऑफलाइन का यहाँ पर बैच ओपन किया जाएगा। यहाँ पर देखिए जो विशेषता ये है कि यहाँ पर ग्राफिंग का भी ध्यान रखा जाएगा था, चीज़ों को पढ़ाते समय ग्राफिक्स का यूज़ किया जाएगा, मैपिंग का यूज़ किया जाएगा, चित्रों का यूज़ किया जाएगा, सूचियों का प्रयोग किया जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पर उसको उसकी डिटेलिंग जो होगी उसको समझाना, उसके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने का भी काम किया जाएगा। ये सारी चीज़ों को हम यहाँ पर लेकर आएंगे, यहाँ पीडीएफ के थ्रू सारी जानकारी आप तक प्रोवाइड कराएंगे और जो भी चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी वो आप क्वेश्चन अपने सेशन के दौरान ही अंतिम समय पर अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं, क्लियर भी उसे उसी समय किया जाएगा। तो ग्राफिक्स का यहाँ पर अच्छे समावेश करके, मैपिंग का यूज़ करके यहाँ पे चीज़ों को हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। रही बात किसे आप ज्वाइन कैसे करेंगे और क्या करना है इसके लिए, तो देखिए एडमिशन जो है वो एक से चौदह जुलाई के बीच यहाँ पर शुरू है। ठीक है, आज एक जुलाई है, आज ही से आप यहाँ पर एडमिशन ओपन कर दिया गया है, आप आज ही से ज्वाइन कर सकते हैं, इस कोर्स को बाय कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं और ये आप चौदह जुलाई तक कर सकते हैं। कारण क्या है कि पंद्रह जुलाई से यहाँ पर आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। पंद्रह जुलाई को हम यहाँ पर क्लास शुरू कर देंगे तो वहाँ पर आपके पास चौदह हफ्ते हैं। यहाँ पर सोच विचार लीजिए, बहुत ज़्यादा भी मत सोचिएगा क्योंकि दो हफ्ते आएंगे और निकल जाएंगे और पंद्रह तारीख से आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएंगी, फिर आप यहाँ पर ज्वाइन ना कर पाएँ। तो ऐसी स्थिति ना आने पाए तो एक से चौदह तारीख के मध्य बैच ओपन है, बैच ओपन है और आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। बैच के लिए क्या करना है कि आपको गूगल प्ले स्टोर पे चले जाना है। ठीक है, गूगल प्ले स्टोर पे चले जाना है और वहाँ पर आपको ये ऐप डाउनलोड कर लेना है। कौन सा ये ऐप है आपका, Azad UPPSC Academy ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पर आपको ये बैच मिल जाएगा। इस बैच को आप वहाँ पर सीधा ऑनलाइन जो होते हैं परचेस कर सकते हैं और उसके बाद आपसे सीधा यहाँ पर आपको एक बैच मिल जाएगा, उस बैच में आपको ये सारी लिंक मिलेंगी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये बैच आपको मिलना है, Azad UPPSC Academy ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। एक से चौदह तारीख तक ही ओपन है, पंद्रह तारीख से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। अब देखिए यहाँ पर इस पूरे कोर्स में क्या-क्या चीज़ें रखी गई हैं, क्या-क्या चीज़ें डिज़ाइन की गई, इस कोर्स की अपनी क्या विशेषता है उसको भी देख लीजिए। पढ़ेंगे क्या-क्या हम, तो देखिए पहले देख लेते हैं टॉपिक्स क्या-क्या हम इसमें कवर करने वाले हैं। तो जैसा मैंने कहा कि यहाँ पे जो कोर्सेज हैं वो जैसा कि हम सामान्य अध्ययन पढ़ते हैं, जो सिलेबस में दिया हुआ है उसी के बारे में सिर्फ उत्तर प्रदेश विशेष को ध्यान में रखकर स्टडी करना। जैसे उत्तर प्रदेश का इतिहास, अब उत्तर प्रदेश का जब आप इतिहास पढ़ेंगे तो इस इतिहास में हम पूरा पाषाण काल से स्टार्ट करेंगे पढ़ना, उसके बाद यहाँ पर धीरे धीरे इसका हड़प्पा, सैंधव सभ्यता, प्राचीन भारत और मध्यकालीन और आधुनिक भारत तक हम यहाँ पर आएंगे। तो इस तरीके से इतिहास के बारे में यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद यहाँ पर देखें तो भूगोल के बारे में पढ़ना है कि उत्तर प्रदेश की यहाँ पर मिट्टी कैसी है, उसका जलवायु कैसा है, कृषि फसलें कैसी हैं, परिवहन कैसी है, जनसंख्या कैसी है। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश का भौगोलिक जानकारी भी यहाँ पर हम देखेंगे। उत्तर प्रदेश की कला, संस्कृति, समाज को यहाँ पर समझने की कोशिश की जाएगी। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो प्रौद्योगिकी है, अगर जहाँ प्रौद्योगिकी अर्थात विज्ञान प्रौद्योगिकी से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें यहाँ पर डेवलप हुई हैं यूपी में और उसको लेकर कौन सी नीतियाँ बनाई गई हैं सरकार के, यूपी सरकार के द्वारा क्या क्या पॉलिसीज़ लेकर आई गई हैं। साथ ही यहाँ पर राज्य व्यवस्था, शासन व्यवस्था के बारे में यहाँ पे जानकारी लेंगे, किस तरीके से उत्तर प्रदेश का अपना राज्य को संचालित करने को लेकर क्या क्या वहाँ पे संविधान में कौन कौन से अनुच्छेद हैं, किसको क्या शक्तियाँ मिली हैं, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद और विधानसभा, विधान परिषद के बारे में, राज्यपाल के बारे में, तो इस तरीके से राज्य व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे। इसके अतिरिक्त शासन व्यवस्था किस तरीके से सचिवालय हैं, आपके निदेशालय हैं, वो किस तरीके से काम करते हैं, ग्राम स्तर का यहाँ पर है, ब्लॉक स्तर, इस तरह की जो प्रशासनिक व्यवस्था है, प्रशासन व्यवस्था कैसे काम करती है, उसके बारे में भी यहाँ पर चीज़ें समझेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं इन सारी चीज़ों को तो इसके अतिरिक्त जो चीज़ें इसमें रह जाती हैं, जैसे कि पर्यावरण है, उत्तर प्रदेश को लेकर यहाँ पे पर्यावरण में को विशेष को लेकर उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की क्या पॉलिसीज़ रही हैं, कौन से वन उद्यान हैं, राष्ट्रीय उद्यान हैं, अभ्यारण्य हैं या नहीं हैं, हैं तो कौन से हैं, और जलवायु परिवर्तन का इसमें क्या इफेक्ट पड़ रहा है। तो इन तरीके से पर्यावरण को लेकर जो पॉलिसीज़ मेकिंग की गई हैं और उसके बारे में भी जानकारी यहाँ पर लेंगे। साथ ही यूपी की अर्थव्यवस्था को समझने का भी प्रयास किया जाएगा कि यहाँ की अर्थव्यवस्था के मूल आधार क्या हैं, कृषि है, उद्योग है, सेवा क्षेत्र है। सरकार के द्वारा लाए गई उत्तर प्रदेश संबंधी विशेष बजट को लेकर अध्ययन किया जाएगा। इसके अतिरिक्त ये भी देखा जाएगा कि सरकार की पॉलिसीज अभी हाल फिलहाल की सरकार ने किस तरीके से अर्थव्यवस्था को नया गति प्रदान करने को लेकर क्या कार्य किया है। तो एक तरीके से देखा जाए तो यहाँ पर फैक्चुअल भी रहेगा और साथ ही साथ यहाँ पर बात करें तो हम यहाँ पर इन डिटेल में भी चीज़ों को स्टडी करेंगे। इसके बाद विविध, विविध में जैसे कि उत्तर प्रदेश संबंधित प्रमुख पुरस्कार, खेल, अन्य गतिविधियाँ, सम्मान हो गया, प्रमुख समारोह हो गए, मेले हो गए, तो इस तरीके से जो विविध में चीज़ें रह जाती हैं वो भी हम यहाँ पर कवर कर लेंगे। और यहाँ पर इन सारी ही चीज़ों से रिलेटेड एट द लास्ट यहाँ पर देखिए current affairs, current affairs Uttar Pradesh का भी आपको पढ़ाया जाएगा। यूपी का current affairs भी आपको इसी कोर्स में हम लेकर आएंगे, उसका एक वीडियो पर्टिकुलर बनाया जाएगा जिसमें एक साल का current affairs यूपी का वहाँ पर हम इसे स्टडी करेंगे, उस सारी चीज़ों को वहाँ पर समझेंगे। तो इस तरीके से जब ये कोर्स आपको यहाँ पर current affairs सबसे लास्ट में लेकर आएंगे, अर्थात जब ये पूरा कोर्स एक बार हम पढ़ चुके होंगे तो सबसे लास्ट में हम यहाँ पर current affairs को आपको पढ़ाएंगे। current affairs के बाद इसके बाद आता है कि आपकी तैयारी कैसी रही, इसको आंकने के लिए आपको यहाँ पर चार टेस्ट दिए जाएंगे। चार टेस्ट आपको फ्री में आयोजित किए जाएंगे और वहाँ पर आप उसे ज्वाइन करके टेस्ट भी दे सकते हैं। उसकी कोई कॉस्ट वहाँ पर आपको एक्स्ट्रा नहीं देनी पड़ेगी। वो भी आपको इसी कोर्स के साथ चार टेस्ट भी फ्री में देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो इस पूरे कोर्स में लगभग हर एक चीज़ को बहुत ही डायनेमिक तरीके से डिज़ाइन किया गया है और सभी प्रकार के एग्जाम्स को ध्यान में रखकर डिसाइड किया गया है कि इसे अच्छे से एक बार स्टडी किया जाए। और यहाँ पर ये चीज़ें होने के बाद आप सभी प्रकार के एग्ज़ाम में यूपी को लेकर जो एक टेंशन रहती है, यूपी विशेष की जो नॉलेज की दिक्कत रहती है, कहाँ से पढ़ें, कितना पढ़ें, कहाँ कितना है नहीं है, उसकी प्रॉब्लम आपकी समाप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको बस अपना एक प्रॉपर एक नोट्स बनाना है, डेवलप करना और साथ ही साथ यहाँ पर सारी चीज़ों को मेरे साथ पढ़ना है। जो डाउट्स होंगे हम वीडियो के लास्ट में उसे देख लेंगे, जो क्वेरीज होंगी वो हम वीडियो के लास्ट में उसे सॉल्व करेंगे। बाकी टाइम पे एक डेढ़ घंटे की जो भी क्लास होगी तो वहाँ पर इन सारी चीज़ों को हम पढ़ना शुरू करेंगे। क्लासेज जो स्टार्ट होंगी, जैसा मैंने एक बार फिर कह दूँ, लास्ट में जाते जाते एक चीज़ बता दे रहे हैं कि यहाँ पर एक बार फिर से इसे समझ लीजिए। एडमिशन जो है आपको आज से एक जुलाई से ओपन है, चौदह जुलाई तक यहाँ पर ये एडमिशन डेट ओपन रहेगा। इस विंडो में आपने एडमिशन ले सकते हैं। कोर्स आपने देख ही लिया है, आपको टॉपिक वाइज सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, current affairs पढ़ाया जाएगा और साथ ही साथ चार टेस्ट भी आपको फ्री में दी जाएंगी। और ये सभी प्रकार के एग्जाम के लिए, पीसीएस के लिए, आरओआरओ के लिए, UPSSSC PET के लिए, अदर एग्जाम के लिए यहाँ पे इसे डिजाइन किया गया है। फैक्चुअल भी पढ़ाया जाएगा और साथ ही डिस्क्रिप्टिव भी पढ़ाया जाएगा। बैचेज जो क्लास स्टार्ट हो जाएंगी वो आपको स्टार्ट हो जाएंगी पंद्रह जुलाई से। और यहाँ पर जो इसकी फ़ी रखी गई है मात्र छः सौ निन्यानवे रुपये आपको फ्री फीस रखी गई है और इतने में आपको एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, जहाँ पर आप इस वीडियो को मल्टीपल टाइम देख भी सकते हैं। तो एक साल की वैलिडिटी के साथ छः सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर, जिसमें सारा डिटेल्स स्टडी भी है, टेस्ट सीरीज़ भी है, current affairs भी है, सब कुछ आपको मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको इसके लिए करना क्या है, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, डाउनलोड करना है Azad UPPSC Academy app को। गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और वहाँ से इस ऐप को डाउनलोड करके यहाँ पर इस कोर्स का आप यहाँ पर लाभ उठा सकते हैं। तो इस तरीके से ये सारा जो कोर्स आपके लिए डिज़ाइन किया गया है यूपी स्पेशल को लेकर। तो यहाँ पर मुझे बताना था आप सभी के लिए कि जल्दी से इसके लिए आप तैयार हो जाइए। आप सभी की जो डिमांड थी यूपी स्पेशल को लेकर यहाँ पर पूरी कर दी गई है। आज अभी से तुरंत जाइए, इस वीडियो को देखने के बाद तुरंत, ज़्यादा देर नहीं करनी है, बैच ज्वाइन करिए और यहाँ पर अपनी अपनी जो होती हैं तैयार हो जाइए, अपने आप को माइंड सेटअप कर लीजिए। पंद्रह तारीख से मैं आप सभी के बीच आ रहा हूँ इस पूरे कोर्स को नए तरीके से और डिटेल से अध्ययन करने के लिए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, good luck, अच्छे से तैयारी करिए। एग्जाम के लिए ज़्यादा समय नहीं है, इसलिए अपने एग्जाम के लिए अच्छे से टाइम शेड्यूल्स को फिक्स करिए, स्टडी करिए। रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइम पे, रिवीजन के लिए लगातार काम करते रहिए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much and good luck.